Delight IAS में मैं कीवी सिंह आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम अपनी NCERT सीरीज़ के Class 6 के चौथे अध्याय क्या बताती है हमें किताबें और कब्रें के बारे में पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम निम्नलिखित बिंदुओं को कवर करेंगे। आइए शुरू करते हैं आज का पहला टॉपिक, वेद। वेद दुनिया के प्राचीनतम ग्रंथों में से एक है। दुनिया के कई सभ्यताओं के बारे में और कई हमारी संस्कृति के बारे में हमें वेदों से पता चला है। वेद चार हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है। इसकी संरचना 3500 साल पहले हुई है। आपको, आप सभी को याद होगा कि मैंने पहले अध्याय में भारत शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है वह ऋग्वेद में बताया था। ऋग्वेद में एक हज़ार से ज़्यादा प्रार्थनाएं हैं जिन्हें सूक्त कहा गया है। सूक्त का मतलब है अच्छी तरीके से बोला गया। यह विभिन्न देवी देवताओं की स्तुति में जो रचे हुए गए शब्द हैं वह है। इनमें तीन देवताओं का बहुत महत्वपूर्ण विवरण है। अग्नि देवता, इंद्र देवता जो कि युद्ध के देवता थे, सोम। सोम एक प्रकार का पौधा है जिससे खास प्रकार का पेय बनाया जाता था। इसके साथ ही ऋग्वेद में कुछ सूक्त वार्तालाप भी हैं जो कि विश्वामित्र नामक एक कृषि ऋषि और देवियों के रूप में पूजित दो नदियाँ, जो हमारे यहाँ नदियाँ देवियों के रूप में पूजित होती हैं, उनमें जो दो हैं व्यास और सतलुज के बीच के ही कुछ संवाद का भी अंश है इसमें। इसके अलावा हम ये जानते हैं कि जो वैदिक रचनाओं की, वैदिक प्रार्थनाओं की जो रचना थी ना, वो ऋषियों ने की थी। उस समय के जो गुरु होते थे वह विद्यार्थियों को इनके बारे में अच्छे से कंठस्थ कराते थे। इनकी जो रचयिता अधिकतर पुरुष थे, परंतु कुछ प्रार्थनाओं की जो रचना थी वो महिलाओं ने भी की है। इसकी भाषा प्राक संस्कृत या वैदिक संस्कृत कहलाती थी। जो हम इस समय अपने स्कूल में पढ़ते हैं उस तरीके की लैंग्वेज से काफ़ी अलग संस्कृत होती थी। इसके अलावा हमें एक और बिंदु है कि ऋग्वेद एक पांडुलिपि यानी कि मैन्युस्क्रिप्ट था, अर्थात हाथ से हस्तलिखित। इसकी जो जो पांडुलिपियाँ हमें प्राप्त हुई हैं वह काफ़ी पुरानी हैं, जिससे यह पता चलता है कि यह ये इसको हाथ से लिखा गया था। संस्कृत भाषा के बारे में आइए कुछ थोड़ा जानते हैं। संस्कृत भाषा भारोपीय भारत तथा यूरोपीय परिवार का हिस्सा है। जैसा कि हम सभी जानते हैं भारत बहुभाषी देश है। भारत में अनेक प्रकार की भाषाएं हैं, असमिया, गुजराती, कश्मीरी, सिंधी, हिंदी जो कि हमारी प्रमुख भाषा है, और कई अनेक एशियाई भाषा जैसे फ़ारसी तथा यूरोप की अनेक भाषाएं जैसे अंग्रेजी, फ्रांसीसी, यूनानी, जर्मन, इटालियन, स्पेनिश, जो इस तरीके की भाषा है वो आपस में जुड़ी हुई हैं। इनका भाषा परिवार एक है क्योंकि इनके शब्दों की, कई शब्दों की शुरुआत एक जैसी हुई है, जिसमें जैसे कि मातृ, माँ और मदर।
इन तीनों का मतलब माँ से है और इनकी शुरुआत आप देख सकते हैं कि एक ही जैसी हुई है। इनमें कई अलग दूसरे भाषा परिवारों की भी भाषाएँ बोली जाती हैं इस उपमहाद्वीप में, जैसे कि पूर्वोत्तर में तिब्बत परि, बर्मा परिवार की, दक्षिण भारत में दक्षिण द्रविड़ भाषा परिवार की और झारखंड और मध्य प्रदेश में बोली जाने वाली भाषाएँ ऑस्ट्रो एशियाटिक परिवार की हैं। इसके बाद हम जानते हैं उस समय के मवेशी, घोड़ों और रथों के बारे में, जो कि उस समय के हमारे प्रमुख स्रोत थे। वैसे ये बहुत आश्चर्यजनक बात है कि इससे पहले की जो सभ्यता थी, यानी कि हमारी जो सिंधु घाटी सभ्यता थी, वो नगरीय सभ्यता थी, परंतु उसके पश्चात हम पता नहीं कैसे आज तक ये पता नहीं चल पाया कि जो वैदिक सभ्यता थी वो ग्रामीण थी। हम कैसे एक दो जनरेशन पीछे आ गए और मत, ग्राम, ग्रा, गाँव में रहने लगे। उस समय हमारी सभ्यता इस तरीके से, जिस तरीके से नगरियों, नगरीय सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता अच्छे से सुनियोजित और व्यापार से में दृढ़ थी, उस तरीके की व्यवस्था हमें आर्य समाज में या वैदिक सभ्यता में नहीं मिलती है। इसमें ऋग्वेद में मवेशियों और घोड़ों की प्राप्ति के लिए और बच्चों अर्थात पुत्रों के लिए अनेक प्रकार की प्रार्थनाएँ हैं। घोड़ों की लड़ाई में रथ खींचने का का काम में लाया जाता था। घोड़े बहुत महत्वपूर्ण थे। इनमें कई लड़ाइयाँ मवेशी के लिए होती थी। ज़मीन की कई लड़ाइयाँ ज़मीन के लिए भी होती थी, जहाँ पे अच्छे चारागाह या जहाँ पे जल्दी फ़सलों को उगाया जा सके। कुछ लड़ाइयाँ पानी के लिए भी और तथा कुछ लड़ाइयाँ लोगों को बंदी बनाने के लिए भी रखी जाती थी। इसमें से जो कुछ धन था वह सरदार जो कि मुखिया होता था एक, एक किसी ग्रुप का, वो रखता था। कुछ हिस्सा वहाँ के पुरोहित को जाता था जो अपने लिए उसको रखते थे, तथा कुछ हिस्सा वहाँ के जो आम लोग थे, जो आम जनता थी, उनमें दे दिया दे दिया जाता था। कुछ धन यज्ञ यज्ञ के लिए भी प्रयुक्त होता था। यज्ञ की आग में आहुति दी जाती थी इनसे। ये आहुतियाँ देवी देवताओं को दी जाती थी। घी, अनाज, जानवर, हमें इनकी भी आहुति देने को मिली है। इस प्रकार से हमें यज्ञ का जो यज्ञ की जो कॉन्सेप्ट है ना, वो हमें आर्य समाज मतलब जो वैदिक सभ्यता है उस समय काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। अधिकांश जो पुरुष होते थे वही युद्ध में भाग लेते थे। इनकी कोई स्थायी सेना नहीं थी क्योंकि एक तरीके का साम्राज्य नहीं था। ये काफ़ी छोटे-छोटे हिस्सों में रहते थे, सभी लोग मिलजुल के रहते थे, अधिकतर शांति से और अपने विषय का सलाह मशवरा करते थे। और ऐसे लोग बहुत अपने सरदारों को चुनते थे जो कि बहुत बहादुर और आइए पढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ। हमारा दूसरा है लोगों को विशेषता बताने वाले शब्द। लोगों का वर्गीकरण यहाँ पे काम, भाषा, परिवार या समुदाय के स्था के स्तर पे हुआ था। पहली बार समाज का वर्गीकरण हम एक तरीके से यहीं पे देख सकते हैं। यहाँ पे हमारे जो अभी के जो वर्ण व्यवस्था या जो जाति व्यवस्था हमारे संस्कृति में या हमारे समाज में है, उसकी शुरुआत हमें यहीं से देखने को मिलती है। यहाँ पर कई प्रकार के, लेकिन यहाँ के जो वर्गों का विभाजन था वह उनके काम के आधार पे हुआ था। यहाँ पे लोगों को किसी के जन्म लेने या किस तरीके का आपने किस वर्ग में जन्म लिया है उसके आधार पे नहीं था, आप किस तरीके का काम करते हैं उसके आधार पे आपको आपका आपको वर्ग निर्धारित किया जाता था। यहाँ पे दो समूह ऐसे थे, पुरोहित जिन्हें कभी-कभी ब्राह्मण कहा जाता था। यह तरह-तरह के यज्ञ और अनुष्ठान करते थे, इनका ये पूजा पाठ में में अपना समय व्यतीत करते थे या लोगों को धार्मिक कार्यों के लिए प्रयुक्त हुए थे ये लोग ज़्यादातर। राजा, यहाँ के दूसरे लोग राजा थे। ये वो राजा नहीं थे जैसे कि हम आगे पढ़ेंगे बड़े-बड़े राजाओं जिनकी बड़ी-बड़ी सेनाएं थीं या बड़े-बड़े महल थे, ये ऐसे राजा नहीं थे। या वह राजा थे जिनको एक छोटे से समूह ने अपना प्रमुख घोषित कर दिया था। इसके अलावा यहाँ पे आनुवंशिक व्यवस्था नहीं थी। यहाँ पे राजा के बाद उसका बेटा ही शासक बने ऐसा नहीं होता था। इसके साथ ही जनता और पूरे समुदायों के लिए दो शब्द का प्रयोग किया जाता था। एक था जन, जिसके लिए आ, जिसका प्रयोग आज भी हम सामान्य जन या सामान्य भाषाओं में करते हैं, जिसका अर्थ है सामान्य जन, या और दूसरा शब्द है विष अर्थात वैश्य। ऋग्वेद में विष और जनों के नाम भी मिलते हैं, इसलिए हम पुरुजन, विष, भरतजन या विष, यदुजन या विष, कई प्रकार के उल, कई प्रकार का उल्लेख हमें ऋग्वेद में इन शब्दों का मिलता है। इसके अलावा जिन लोगों ने प्रार्थनाओं की रचना की थी वह अपने आप को आर्य कहते थे। मतलब जिस तरीके से हमने ऋग्वेद में देखा ना कि कई तरीके के सूक्तों की स्थाप की रचना की गई है जो देवी देवी देवताओं को खुश करने के लिए किया जाता, उन्होंने अपने आप को आर्य कहा था तथा अपने विरोधियों को दास या दस्यु कहा था। दस्यु कौन थे इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, परंतु ऐसा कहा गया है कि वे लोग होते थे जो यज्ञ नहीं करते थे या दूसरी भाषाएं बोलते थे। इनके लिए बाद में गुलाम शब्द का प्रयोग अर्थात दास का प्रयोग किया जाने लगा। दास वे स्त्री और पुरुष होते थे जो ज़्यादातर युद्ध में बंदी बनाए जाते थे। उन्हें उनके मालिक के अकॉर्डिंग काम करना चाह करना पड़ता था, जो वो चाहते थे उन्हें वैसा ही काम करना पड़ता था। इसके बाद हम जानते हैं महापाषाण कब्रों के बारे में। यह भी हमारी सभ्यता के बारे में एक बहुत बड़ा मुख्य बिंदु है, वहाँ उस टाइम पे किस तरीके की स्थिति थी उसके बारे में बताने के लिए। यह जो शिलाखंड है महापाषाण, महा मतलब बड़ा, पाषाण मतलब पत्थर, नाम से ही हम इसका पता कर सकते हैं कि यहाँ पे बड़े-बड़े पत्थरों का प्रयोग किया गया था। यह पत्थर दफन करने की जगह पर लोगों द्वारा बहुत ही करीने से लगाए गए हैं, एक ही सिस्टमेटिक तरीके से इनको लगाया गया है। इनको लग बनाने की प्रथा आज से तीन हज़ार साल पहले शुरू हुई थी। यह प्रथा हमें दक्षिण भारत, उत्तर पूर्वी भारत, कश्मीर तथा दक्कन में देखने को मिलती है।
इनमें हमें ये भी देखने को मिला कि कई गोलाकार सजाए हुए पत्थर है, कई बार एक अकेला खड़ा हुआ पत्थर मिलता है, जैसा कि आप सामने चित्र में देख सकते हैं। इस तरीके के महापाषाण के पत्थर को ताबूत शवाधान यानी कि सिस्ट कहा जाता था। यहाँ दिखाए गए सिस्ट में एक पोर्ट हॉल, बड़ा सा सुराख है जो शायद पत्थरों से बने हुए कमरे में जो जाने का रास्ता था वह था। यहाँ पे जो महापाषाण के निर्माणों के लिए लोगों को कई तरीके के काम करने पड़ते थे। यहाँ पे लोगों ने यहाँ के शिलाखंडों में गड्ढे खोदे हैं, तरह तरह के बड़े पत्थरों को तराशे हैं, मरे हुए लोगों को दफनाया गया है। इस तरीके के कई कार्य वहाँ के लोग करते थे। इन कब्रों में कुछ समानता है। यहाँ पे जो समानता जो मृतकों के को खास किस्म की मिट्टी के बर्तनों में दफनाया गया है, जिन्हें लाल काली मिट्टी के बर्तन black and rare red ware के नाम से जाना जाता है। इनके साथ ही यहाँ पे लोहे के औजार, हथियार, घड़े के, घोड़े के कंकाल और इसके साथ साथ पत्थर, सोना यह भी मिला है। पुरातत्वविद यह भी मानते हैं कि जो ये कंकालों के साथ जो मरी हुई कंकालों के साथ जो दबाई हुई चीज़ें थी ना, वह एक सामाजिक असमानता के बारे में बताती जो जितना अमीर व्यक्ति था उसकी कब्रों में उतना ही मतलब उतनी ही कीमती चीज़ें मिलती थी। जहाँ तक एक व्यक्ति के कब्र में तैंतीस सोने के मनके और शंख पाए गए हैं, वहाँ वहीं कहीं दूसरे कंकालों में सिर्फ मिट्टी के बर्तन ही पाए जाते थे। इससे ये पता चलता है कि कुछ लोग अमीर थे, कुछ लोग गरीब थे, कुछ लोग सरदार थे तथा कुछ लोग सिर्फ अनुयायी थे। कुछ महाकब्रें जो हैं, जो कब्रें हैं वह खास परिवारों के लिए हैं। कभी-कभी यहाँ से एक से अधिक कंकाल मिले, ये दर्शाते हैं कि शायद एक ही परिवार के लोगों को एक ही स्थान पर दफनाया गया था। यहाँ पे मरने वालों लोगों के लिए पोर्ट होल, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि चित्र में दिख रहा है आपको, उसके रास्ते से कब्रों में लाके दफनाया जाता था। इनको इन, इन पे जो लगाए गए पत्थरों चट्टानों का में चिन्ह बनाया जाता था, जिस तरीके से कि लोग दोबारा इन पे शवों को आएँ तथा अपना उसी व्यक्ति, उसी परिवार के व्यक्ति का शव दोबारा वहीं दफना सकें। इसके बाद हम जानते हैं इमाम बा, इमाम गांव के बारे में। इमाम गांव महाराष्ट्र में स्थित एक जगह है। ये भीमा की सहायक नदी घोड़ के किनारे स्थित है। यहाँ पर छत्तीस सौ से सैंतीस सौ साल पहले लोगों, लोग यहाँ पे रहते थे। यहाँ पर जो वयस्क लोग थे उन्हें प्रायः गड्ढों में सीधा दफनाया जाता था। इनकी जो सिर की जो दिशा थी वह उत्तर की ओर होती थी। कई बार हमने ये देखा है कि यहाँ पर जो अपने घर के अंदर ही लोग दफनाए जाते थे और ऐसे बर्तन जिनमें शायद खाना और पानी भी हो वह भी उनके साथ साथ दफनाया जा सकता था।
इमाम गांव के पुरा में पुरातत्वविदों को गेहूं, जौ, चावल, बाजरा, तिल, मटर आदि के बीज भी मिले हैं। कई जानवरों की हड्डियां मिली हैं, कई हड्डियों पे काटने का भी निशान है। इससे यह अंदाज़ा लगता है कि ये लोग इन्हें जानवरों को भी अच्छे से खाते थे। इसके अलावा गाय, बैल, भैंस, बकरी, भेड़, कुत्ता, घोड़ा, मतलब कई प्रकार के जो जानवर हैं इसके लिए नेवला, चिड़िया, घड़ियाल, कछुआ, मतलब मछली, अनेक प्रकार के जानवरों की हड्डियाँ मिली हैं। इसके अलावा कई फल जैसे कि बेर, आंवला, जामुन, खजूर और अनेक प्रकार की रसभरियाँ, यह भी इनके भी कई प्रकार के हमें इनके अवशेष वहाँ से प्राप्त हुए हैं। इसके बाद हम जानते हैं एक जो एंड में यहाँ पे हमारे चैप्टर के एंड में एक बाहरी बाहरी साइट के बारे में दिया रहता है, उसके बारे में जानते हैं। जो ये है ना चीन के बारे में जिसमें बताया गया है कि ये 3500 साल पहले जो हम सामने देख रहे हैं जिस तरीके का अभिलेख, ये हमें 3500 साल पहले चीन से मिला है। यह यह अभिलेख, ये जो लिखा हुआ है ना, ये जानवरों की हड्डियों पर लिखा गया है। इन्हें भविष्यवाणी कहने वाली हड्डियाँ कहा जाता था, क्योंकि इनमें यह मान्यता थी कि जो यहाँ उस समय के जो राजा थे वो लोग अपने हड्डियों पे आ, सवाल लिखवाते थे लिपिकारों से कि वह युद्ध जीतेंगे कि नहीं, उनकी फसलें अच्छी होंगी कि नहीं, उनके कितने पुत्र होंगे। फिर उसके बाद वह क्या करते थे, इन हड्डियों को आग में डाल देते थे तथा इनमें गर्मी से से चटक कर दरारें पड़ जाती थीं। फिर इन दरारों को ध्यान से देख के जो भविष्यवक्ता मतलब जो एस्ट्रोलॉजर वहाँ के होते थे उस समय के, वह भविष्यवाणी करते थे। ये लोग शहरों में महल बना कर रहते थे। इनके पास बेशुमार दौलत थी, काफ़ी ज़्यादा दौलत इन्होंने इकट्ठी कर रखी थी। इनमें से नक्काशी किए हुए कांस के कांसे के बर्तन आदि भी इनके पास बहुत है। पर हाँ, एक बात है, यह लोहे का इस्तेमाल नहीं कर करना नहीं जानते थे। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इस वीडियो से इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस हो या कोई भी आपके डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और फ्री पीडीएफ के लिए हमारे Telegram Group को ज़रूर ज्वाइन करें। Thank you.